बड़े बड़े खबरी और बड़े बड़े चैनल यूटुब पे जैसे कि शुद्मन रंजन ये दावा कर रही हैं ये बात बोल रही है कि शिवानी कुमारी और अर्मान मलिक बाहर से ही एक दूसरे को जानते हैं पर घर के अंदर आने के बाद प्रेटेंड कर रही हैं कि हम तो एक दूसरे को जानते ही नहीं, हमारा तो कोई contact ही नहीं हुआ है ऐसे सारी बाते जो है social media पर हो रही है काफे सारे खबरे, बड़ी-बड़ी बाते जो है इन दोनों के बारे में लिख रही है बड़े-बड़े channels जो है इनके बारे में बाते बोल रही है तो चलिए मैं आप लोगों को बताती हूँ कि आखिरकार इसके पीछे की सच्चाई क्या है सच में ये लोग सच बोल रहे हैं या इन लोगों के पास कोई बाती नहीं थी करने के लिए बस ऐसे ही वीडियो बना दी बस ऐसे ही कोई पोस्ट कर दिया लिखके तो ये शिवानी कुमारी का एक व्लोग है जो कि उसी के चैनल पे है अर्मान मलिक के साथ है तो दो साल पुराना व्लोग है जहां पर अर्मान मलिक ने जो है अपनी बीवी पायल के साथ में भी शादी की थी तो उस vlog में जो है दिखाई दे रही है शिवानी कुमारी शिवानी कुमारी का ये vlog देखने के बाद छोटी-छोटी clips जो है social media पर share की गई छोटी-छोटी photos जो है social media पर share की गई share करने के बाद जो है अभी दावा यही किया जा रहा है कि ये दोनों pretend कर रहे है पहली बात तो यह है कि शिवानी ने और अर्मान मलिक ने ऐसा कोई दावा किया ही नहीं है ऐसी कोई बात बोली ही नहीं है ना तो लाइव फीट में बोली है ना तो उन्होंने एपिसोड में बोली है कि हम एक दूसरे को जानते नहीं है इवन कल लाइव फीट में शिवानी काफी ज़ादा उदास हुई हुई थी शिवानी कुमारी ने सुबह सुबह यही बात बोली है इवन वो सना मुक्बुल को भी यह बात बोलती हुई नजर आई कि आप बताओ सना कि अगर आप किसी की शादी में जाओ मैं आपकी शादी में आऊं और फिर वहाँ पर फुल लॉन हम लोग बात करे भाईया भाबी बोले बहुत अच्छा इंच्वाई करे और फिर मैं वापस आ जाऊं और आप मुझे बीना मतलब बीना किसी बात कि आप मुझे अनफॉलो कर दो तो आपको कैसा लगेगा तो सना ने बोला कि अफकॉस बुरा लगेगा रेजन तो पता होना चाहिए कि अनफॉलो क्यों कर दिया है ये बात शिवाणी ने क्यों बोली थी मैं आप लोगों को बताती हूँ पूमारी ने कभी भी ये बात नहीं बोली है कि मैं अर्मान मलिक को जानती नहीं हूँ, इवन शिवानी ने ये बात बोली है कि मैं अर्मान मलिक के शादी में गई थी और उन्होंने मुझे अगले दिन unfollow कर दिया था बिना किसी reason के, तो जो लोग ये दावा कर रहे हैं कि ये episode और उसी के साथ live feed भी बहुत ध्यान से देखिए, तभी आपको पता चलेगा, नहीं तो आपके followers जो है आपको गालिया निकालते रहेंगे, क्योंकि मेरा बहुत ही मन करता है ऐसी जूटी चीजों के उपर से परदा उठाने का, इसी के साथ मैं लेदियों जाज़त, नमस् है जिए साथ क्वारे से चीजों के जूटी बहुत है आपको जाज़ते देखिए।